हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका चैनल Share Bazar with Ayush. और दोस्तों बात करने वाले हैं इस वीडियो में निफ्टी आईटी के ऊपर, मतलब आईटी सेक्टर के ऊपर एज अ होल, और समझेंगे दोस्तों कि क्या आईटी सेक्टर होने वाला है अगले छः महीने वाली थीम, यानी अगले छः महीने में जो सबसे ज़्यादा कोई सेक्टर जो उस पर फोकस रख सकते हैं, क्या दोस्तों वो निफ्टी आईटी रह सकता है। और मैं छः महीने की बात क्यों कर रहा हूँ, बिकॉज आप सबको पता है जनरल इलेक्शंस आने वाले हैं। और दोस्तों जनरल इलेक्शन से पहले डेफिनेटली कौन सी वो थीम होगी जहाँ पर बाजार के अंदर सबसे ज़्यादा देखिए इंटरेस्ट जो है वो हमको देखने को मिलेगा। देखिए ये वीडियो कोई भी बाइंग सेलिंग रिकमेंडेशन टिप कुछ भी नहीं है, जस्ट हम सिंपल दोस्तों एनालिसिस कर रहे हैं। तो बिल्कुल उस इस वीडियो को उसी तरीके से लीजिएगा और कोई भी देखिए बाय सेल रिकमेंडेशन के लिए अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से कंसल्ट करिएगा, ये वीडियो उसके लिए नहीं होने वाला है। तो दोस्तों शुरू करते हैं। आप सबको पता ही होगा दोस्तों जो फ्राइडे का सेशन था उसके अंदर निफ्टी आईटी ने ऑलमोस्ट 4.56% का मूव दिखाया है। 4.56% दोस्तों निफ्टी आईटी का इंडेक्स एक दिन में बढ़ता हुआ देखने को मिला है। 35,782.45 पे देखिए क्लोजिंग देखने को मिली, जो ऑलमोस्ट 1559.10 पॉइंट्स की तेज़ी थी। एक दिन में दोस्तों निफ्टी आईटी ने इस प्रकार की आपको तेज़ी दिखाई है और आप देख सकते हैं पूरा चार्ट यहाँ से शुरू हुआ था और सिर्फ दोस्तों हमको तेज़ी देखने को मिली निफ्टी आईटी इंडेक्स के अंदर, कहीं भी कोई थकान, कहीं भी कोई गिरावट नहीं देखने को मिली। और इसके अंदर टॉप गेनर्स कौन कौन से थे, इसके अंदर आप देख सकते हैं HCL Tech 5.59% ऊपर, TCS 5.56% ऊपर, Persistent 5.14%, Infosys 5%, Coforge almost 4.24% की आपको तेज़ी दिखाता हुआ नजर आया। तो कहने की बात क्या है कि देखिए पूरे निफ्टी आईटी के अंदर आपने एक बहुत ही बढ़िया मूव देखा, बहुत ही बढ़िया अप मूव देखा, और ये एक दिन का नहीं है, लगातार अगर आप देखेंगे तो अब अप मूव जो है वो निफ्टी आईटी में देखने को मिल रहा है। और आप देखेंगे कि दो, दोस्तों हैवी वेट्स, TCS एक हैवी वेट है और ऑलमोस्ट 5.56% एक दिन में ऊपर जाना कोई छोटी बात नहीं है, बहुत बड़ी बात होती है। लेकिन इस तरीके का अपसाइड जो है वो हमको देखने को मिल क्यों रहा है, तो देखिए उसके पीछे का एक सिंपल रीज़न है दोस्तों, फेड की तरफ से जो सिग्नल्स आए हैं। क्या सिग्नल आया है? जिस तरीके से दोस्तों यूएस में जो फेड है उनकी जो मीटिंग का आउटकम निकल कर आया और ओवरऑल हम ये कह सकते हैं कि अब 3 रेट कट्स हो सकती है 2024 के अंदर, जो दोस्तों डेफिनेटली ये बताती है कि जो इंटरेस्ट रेट की साइकिल है वो अब बढ़ना ख़त्म हो गई है, यानी अब इंटरेस्ट रेट्स तो नहीं बढ़ने वाली है। तो ये आप समझिए कि हुआ क्या है दोस्तों। आईटी को अगर आप लगातार नोटिस कर रहे हैं तो आईटी लास्ट 2 से 3 सालों के अंदर, स्पेसिफिकली मैं बात करता हूँ पिछले 2 सालों की, तो जो लास्ट 2 साल थे वहाँ पे आईटी पूरा सेक्टर काफ़ी ज़्यादा लो था, कोई आपको खास मूव देखने को नहीं मिला, सिर्फ गिरावट और गिरावट और गिरावट ही हमको देखने को मिल रही थी। और गिरावट भी नहीं तो हम कह सकते हैं कि स्टॉक जो है वो मूव नहीं कर रहे थे, और कोई रिटर्न्स अगर सबसे कम रिटर्न्स देखा जाए तो किसी सेक्टर ने के स्टॉक्स ने कमा के दिए हैं तो वो IT stocks थे, जहाँ पे रिटर्न्स आपको बिल्कुल आते हुए देखने को नहीं मिले। उसके पीछे का रीज़न था कि दोस्तों जो इंटरेस्ट रेट्स थे वो लगातार आपको बढ़ते हुए देखने को मिल रहे थे, और उसके कारण होता क्या है, जो डॉलर इंडेक्स है, जो यूएस डॉलर का पूरा है, वहाँ पर दोस्तों काफ़ी ज़्यादा आपको वॉलेटिलिटी देखने को मिलती है। एंड आपने देखा है इस समय में हमारा जो रुपी है वो कितना ज़्यादा आपको डिप्रिसिएट होता हुआ देखने को मिला है। तो इससे दोस्तों कंपनीज़ पे भी इफेक्ट आता है, जो कंपनीज़ यहाँ पर ट्रेड करती है, जो का, जो काम करती है, तो दोस्तों उनको हायर मनी एक्सचेंज करवाना पड़ता है, जिसका साफ साफ असर कंपनीज के ऊपर पड़ता है। लेकिन अब जब दोस्तों जो इंटरेस्ट रेट्स है जो वो कट होती हुई नजर आएगी तो उससे दोस्तों यूएस डॉलर भी वीक होता हुआ नजर आएगा एंड डेफिनेटली हम कह सकते हैं कि इससे आईटी को एक बूस्ट मिलता हुआ नजर आएगा, क्योंकि आईटी गिरी इसलिए रहा था क्योंकि लगातार दोस्तों जो रेट है वो हाई होती हुई देखने को मिल रही थी, इंटरेस्ट रेट जो है वो लगातार ऊपर जा रही थी। लेकिन अब दोस्तों ये मान के चल सकते हैं कि रेट आपको डेफिनेटली पॉज तो लगातार देखने को मिल रहा है, लेकिन अब रेट कट होता हुआ नजर आएगा और उस रेट कट से सिंपल सी बात है कि दोस्तों इस आईटी कंपनीज के ऊपर एक बहुत बड़ा आपको असर पड़ता हुआ देखने को मिलेगा। और इसीलिए कि अब दोस्तों जो सेक्टर है जिसके ऊपर नज़र रखनी है वो आईटी का होने वाला है। देखिए बाजार फ्यूचरिस्टिक है, बाजार ऐसा नहीं है कि जिस दिन रेट कट करेंगे उसके बाद दोस्तों आईटी स्टॉक जो है वो अपनी रनर अप चालू करेंगे, नहीं। बाजार में दोस्तों जैसे ही कोई साइन मिला, कोई सिग्नल मिला, बाजार में दोस्तों वो सेक्टर चलना चालू कर देता है। अब इसका एग्जाम्पल आपको मैं बताता हूँ। याद होगा दोस्तों आपको कोविड, कोविड में दोस्तों बाजार जो था उसने पहले ही अपना बॉटम बना लिया, पहले बना लिया बॉटम। बल्कि अगर आप देखेंगे जो हमारे यहाँ पर आ, कह सकते हैं सारे जो केसेस थे वो पीक बाद में जाकर हुए, लेकिन दोस्तों बाजार ने अपना बॉटम पहले ही क्रिएट कर लिया, बाजार को जितना गिरना था वो पहले ही गिर गया। उसके बाद आपको पता है कि देखिए सेकंड वेव आई तो बाजार थोड़ा बहुत नीचे गया, लेकिन बाजार को पता था कि उसका पीक ऑलरेडी बन चुका है। और दोस्तों जब लोगों ने बाइंग करना चालू किया उससे पहले ही दोस्तों बाजार ने अपनी ऑलमोस्ट मैं कह सकता हूँ कि थर्टी फोर्टी परसेंट की रैली दिखा दी थी। तो बाज़ार को आपको समझना पड़ेगा कि बाज़ार फ्यूचरिस्टिक है। आप सोचेंगे कि नहीं बाज़ार तो बाद में चलेगा, फिर मैं बाज़ार में बाद में जाके इस शेयर को खरीदूंगा, तो फिर दोस्तों आपका वो जो हम कह सकते हैं टाइम है वो चला जाएगा। आपको फ्यूचरिस्टिक देखना पड़ेगा क्योंकि बाज़ार भी आगे का सोच के चलता है। बाज़ार याद रखिए हमेशा दो कदम आगे रहेगा, जो भी इवेंट हो रहे होंगे उससे भी दो कदम आगे रहेगा और उससे पहले ही बाज़ार रनअप दिखा देगा। इसीलिए अब दोस्तों जो कंपनीज या फिर कहूँ मैं सेक्टर्स जिसके ऊपर सबसे ज़्यादा फोकस करना है उसमें आईटी सबसे फर्स्ट प्रेफरेंस बनता है। और इसीलिए दोस्तों जो स्टॉक्स थे TCS एक दिन में 5.56% बढ़ गया। अभी भी आपको पता है कि कोई भी रेट कट नहीं हुआ है, जस्ट एक सिग्नल मिला है और उस सिग्नल पे दोस्तों बाजार जो है वो इस तरीके का रिएक्शन दे रहा है। स्पेसिफिकली IT stocks, TCS जो हैवी वेट है जिसने पिछले एक साल में रिटर्न कितने दिए हैं, मात्र 20% के, और 20% के भी कब दिए जब स्टॉक अभी बढ़ा है। बाकी आपको लगातार क्या देखने को मिला है, यहाँ पे कंसोलिडेशन देखने को मिला है, इस लेवल को स्टॉक ने क्रॉस नहीं किया था, लेकिन जैसे ही देखिए वो रेट कट का साइन मिला स्टॉक ने ब्रेकआउट आपको कंफर्म कर दिया। ऐसे ही दूसरा स्टॉक है INFOSYS. INFOSYS में पिछले एक साल में आपने क्या नोटिस किया, मात्र 4% के रिटर्न आपको देखने को मिल रहे हैं। और INFOSYS भी मैं कह रहा हूं कि देखिए यहाँ पर स्टॉक जो है वो अब अपना ब्रेकआउट बहुत जल्द आपको देता हुआ नजर आएगा। इसके बाद एक और स्टॉक है HCL Tech. HCL Tech को आप नोटिस करिए 5.59% बढ़ा था ये फ्राइडे के सेशन के अंदर। पिछले एक साल में कितने रिटर्न्स है, 44.56% के, लेकिन अब जाके आप क्या नोटिस कर रहे हैं कि स्टॉक में एक बढ़िया तेजी हमको देखने को मिल रही है।
तो सिंपल सी बात है, देखिए बाजार ने ये 45% के रिटर्न्स भी कब दे रहा है, आप लगातार नोटिस कर सकते हैं, बाजार फ्यूचरिस्टिक है, लगातार पहले ही चलना चालू कर देता है। आपको जस्ट दोस्तों पकड़ना पड़ेगा थीम, और इसलिए मुझे लगता है कि अब जो IT stocks है वो डेफिनेटली काफ़ी फ्लेवर में आएंगे। और इसलिए अब मैं कह सकता हूँ कि दोस्तों बड़ी IT companies है, बड़ी कैसे, TCS, INFOSYS, HCL TECH, WIPRO, ऐसी कंपनीज पे दोस्तों आपको फोकस करना है, क्योंकि याद रखिए मिड कैप IT stocks ने तो तब भी आपको रनर अप दिखाया है, उनके अंदर तेज़ी आपने नोटिस करी है, क्योंकि बहुत सारी कंपनीज का देखिए डायरेक्ट इतना कोई दिक्कत नहीं थी, लेकिन जो बड़ी कंपनीज थी TCS, INFOSYS, ये जो डील्स करती थी वो उसमें भी देखिए जो डॉलर रेवेन्यू ग्रोथ होती थी वो भी अपने आप में थोड़ा सा चैलेंजिंग था। तो अब यहाँ पर भी प्रॉब्लम घटती हुई नजर आएगी। अब ये देख सकते हैं दोस्तों, ये है यूएस आईएनआर चार्ट। जैसे ही दोस्तों वो रेट कट का थोड़ा सा बाजार को इंडिकेशन मिला, लगातार अगर आप देखेंगे तो अब दोस्तों डॉलर जो है वो वीक होता हुआ देखने को मिल रहा है और रुपये अपना स्ट्रेंथ गेन कर रहा है, नीचे जा रहा है। इसका मतलब क्या है कि दोस्तों पहले 83.42 के आसपास चल रहा था और अब दोस्तों 83.04 डॉलर हो चुका है। पिछले एक महीने में अगर आप नोटिस करेंगे तो अब लगातार आप नोटिस करेंगे अब जो डॉलर है वो वीक होता हुआ नजर आ रहा है और रुपया मजबूत होता हुआ नजर आ रहा है। लेकिन पिछले एक साल में आपने क्या नोटिस किया, लगातार दोस्तों रुपया जो था वो कमज़ोर होता हुआ देखने को मिला और ऑलमोस्ट एटी फोर, सॉरी, एटी, हाँ, एटी फोर समथिंग के आसपास के जो लेवल थे वो हमने देख लिए थे और उसके बाद दोस्तों वापस से डॉलर जो है अब वो वीक होता हुआ नजर आएगा। क्यों? Because अब रेट कट के बारे में बाजार सुन रहा है। तो देखिए बहुत सारी चीज़ें हैं जिसको आपको नज़र में रखना पड़ेगा, इस जिसके कारण देखिए बाजार में आपको अपमूव देखने को मिलता है। और अब WIPRO की भी अगर बात कर लेते हैं तो WIPRO भी अगर लास्ट एक साल में देखेंगे तो रिटर्न्स तो कुछ दिए ना दिए नहीं है, लेकिन अब यहाँ पर भी हमको एक ब्रेकआउट देखने को मिल गया है और स्टॉक जो है वो अब ऊपर जाता हुआ नजर आ रहा है। तो सिंपल सी बात जो आपको बताने की मैं कोशिश कर रहा हूँ कि अब दोस्तों जो बड़ी IT companies है उनके अंदर आपको नज़र रखनी है। अगेन कोई भी रिकमेंडेशन नहीं है कोई भी स्टॉक को बाय करने की, लेकिन ज़रूर जिनके नंबर्स लगातार दोस्तों ठीक ठाक आ रहे हैं, अब इनके नंबर्स अच्छे आना चालू हो जाएंगे धीरे धीरे करके और अच्छे नंबर्स आना, एंड यहाँ से जो IT stocks है वो डेफिनेटली बढ़िया करेंगे। जैसे मैंने कहा large cap IT, large cap पे आपको नज़र रखनी है। अब अगर मैं एक बात करता हूँ दोस्तों एक्सपर्ट्स की, तो एक्सपर्ट्स क्या कह रहे हैं? एक्सपर्ट्स साफ साफ कह रहे हैं कि US Fed rate cut would could mean pressure on US dollar. This may fuel business volume of the Indian IT companies as better economic data is a major reason for US Fed's dovish stance on the interest rate. So IT stocks may start attracting attention of the Dalal Street bulls. तो सिंपल सी बात है कि अब दोस्तों यहाँ पर IT stocks के ऊपर नज़र रखने वाली बात होने वाली है। यहाँ पे साफ बात कही गई है कि stock experts manage initially IT majors, याद रखिए मेजर्स यानी जो बड़े IT companies है वो ज़्यादा बेनिफिशरी होगी और वहाँ पर आपको टर्न अराउंड देखने को मिलेगा इंटरेस्ट रेट साइकिल में। So one should stop buying at IT majors in instead of small IT caps. यानी सिंपल सी बात है कि स्मॉल कैप IT stocks के अंदर रैली हमने ऑलरेडी देखी है अच्छी खासी, तो वहाँ से अब अट्रैक्शन हटके कहाँ पर आएगा आपको देखने को मिलेगा ऑन the जो लार्ज IT companies है। इसमें सौरभ जैन है एसएमसी ग्लोबल सिक्योरिटीज़ के, इनके द्वारा दोस्तों HCL Tech इनको बढ़िया लग रहा है क्योंकि नंबर्स भी पॉजिटिव आ रहे हैं। INFOSYS में भी उनका जो स्टैंड है, INFOSYS has also given better numbers but it guidance was weak, इस तरह की बात है। और TCS के जो नंबर्स हैं वो भी थोड़े से वीक देखने को मिले in the wake of no guidance, but I would suggest investors to go for HCL Tech shares followed by INFOSYS and TCS respectively. तो एक्सपर्ट्स भी दोस्तों बड़े IT कंपनीज को यहाँ पर देने की बात कर रहे हैं। दोस्तों ये TCS का पी रेशियो है। TCS दोस्तों कितना ऊपर पी पे ट्रेड करता था यहाँ पर, और अभी अगर आप देखेंगे तो TCS कहाँ ट्रेड कर रहा है, ऑलमोस्ट यहाँ पर। इसका मतलब क्या है कि स्टॉक की वैल्यूएशंस की अगर मैं बात करता हूँ तो TCS काफ़ी वेल प्लेस्ड है और अभी दोस्तों स्टॉक जो है वो ऑलमोस्ट तीस की पी पे ट्रेड करता हुआ देखने को मिल रहा है। एक समय पे दोस्तों स्टॉक जो है वो ऑलमोस्ट आपको ट्रेड करता हुआ नजर आता था चालीस की ऑलमोस्ट प्राइस टू अर्निंग पे, यानी चालीस की पी पे ट्रेड करता हुआ नजर आता था। ये तीन सितंबर दो हज़ार इक्कीस की बात है। तब से दोस्तों स्टॉक में हमने एक हम कह सकते हैं डाउन साइड देखा और स्टॉक जो है वो अब ऑलमोस्ट ट्वेंटी सेवन, ट्वेंटी एट और अब थर्टी के पी के आसपास अब ट्रेड जो है वो आपको करता हुआ नजर आ रहा है। तो इसका मतलब क्या है कि इन टर्म्स ऑफ वैल्यूएशन भी स्टॉक ऑलरेडी दोस्तों डिस्काउंटेड प्राइस पे चल रहे हैं, जो मुझे लगता है कि वापस से स्टॉक बढ़िया करते हुए नजर आएंगे। अगर आप लास्ट दस साल की बात करते हैं तो लास्ट दस साल में आपने नोटिस क्या किया है, लास्ट दस साल में लगातार दोस्तों जो TCS है वो बढ़िया ही करता हुआ नजर आया। ज़रूर देखिए कभी कभी गिरावट देखने को मिलेगी, जैसे कोविड का टाइम था, उसके बाद स्टॉक चालीस के प्राइस अर्निंग तक चला गया और कोविड के बाद जैसे ही दोस्तों वो इंटरेस्ट रेट चालू हुई उसके बाद स्टॉक लगातार दोस्तों वीक होता गया। तो ऑटोमेटिकली बात है कि दोस्तों अब जैसे ही इंटरेस्ट रेट्स कट होगी ये स्टॉक चलना चालू करेंगे। ऐसे सारे एग्जाम्पल से अब एक के बारे में हमने बात करी है। तो दोस्तों इस वीडियो में तो इतना ही था। होपफुली आपको वीडियो समझ में आया होगा, अच्छा लगा होगा। अगर लगा तो लाइक कर देना, चैनल से।